हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका इस वीडियो में। और ये वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट है because इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ YouTube की डिफ़ॉल्ट सेटिंग के बारे में। डिफ़ॉल्ट सेटिंग क्या-क्या है YouTube की वो मैं आपको बता देता हूँ। जैसा विजिबिलिटी की डिफ़ॉल्ट सेटिंग है और और भी बहुत सारे, बहुत सारी सेटिंग्स हैं, डिस्क्रिप्शन की डिफ़ॉल्ट सेटिंग हैं। तो मैं आपको अपनी लैपटॉप की डिस्प्ले पर लेके चलता हूं और डिफ़ॉल्ट सेटिंग बता देता हूं, क्योंकि वो हमारा टाइम बचाती है। क्योंकि हम डिस्क्रिप्शन हमें बार-बार लिखने की ज़रूरत नहीं है, हमें टैग्स बार-बार लिखने की ज़रूरत नहीं है, वो तो अकॉर्डिंग टू टॉपिक्स हमें टैग्स लिखने पड़ते हैं, तो हम वहाँ डिफ़ॉल्ट्स में टैग्स भी लगा सकते हैं। तो मैं चलता हूँ अपने लैपटॉप के डिस्प्ले पर और डिफ़ॉल्ट सेटिंग आपको कंप्लीट बताने वाला हूँ, क्योंकि डिफ़ॉल्ट सेटिंग से हमारा टाइम वेस्ट नहीं होता, हमें बार-बार हमें डिस्क्रिप्शन लिखने की ज़रूरत नहीं है। एक बार हमने वहाँ पर डिस्क्रिप्शन अपना डिफ़ॉल्ट में सेट कर दिया तो हर बारी में ऑटोमेटिकली जब भी हम वीडियो, नई वीडियो पब्लिक करेंगे तो डिफ़ॉल्ट सेटिंग वहाँ पर डिस्क्रिप्शन में ऑलरेडी मेंशन होगा पूरी की पूरी, जो भी हम वहाँ पर कंटेंट डालेंगे। ठीक है, तो चलते हैं अपने लैपटॉप की डिस्प्ले पर और बताता हूँ मैं आपको टोटल सेटिंग के बारे में।
तो दोस्तों आ चुका हूँ मैं अपनी लैपटॉप की डिस्प्ले पर और आज मैं आपको टोटल डिफ़ॉल्ट सेटिंग के बारे में बताने वाला हूँ। तो सबसे पहले आप नीचे देख रहे होंगे सेटिंग, इस पर हम यहाँ राइट क्लिक करेंगे। उसके बाद यहाँ अपलोड डिफ़ॉल्ट सेटिंग, यहाँ पर आप देख सकते हैं ये टाइटल है। अगर जो आपका कुछ कुछ इस तरह की वीडियो है कि जो आप चाहते हैं कि भाई ये सेम वीडियो जाए मेरी, मतलब सेम टाइटल से जाए, या आ, मतलब आप उसमें सीरीज़ वन लिख सकते हैं कंटिन्यू, मतलब आप, आपने अगर जो यहाँ पर एक बार डिफ़ॉल्ट में लिख दिया तो जब भी आप वीडियो अपलोड करोगे तो वहाँ पर आपको कुछ करने की ज़रूरत नहीं है। ठीक है, उसके बाद मैं डिस्क्रिप्शन की बात करता हूँ। डिस्क्रिप्शन में आप देख सकते हैं यहाँ पर मैंने ऑलरेडी अपना डिस्क्रिप्शन भरा हुआ है। जब मैं वहाँ पर वीडियो अपलोड करता हूँ तो मुझे डिस्क्रिप्शन डालने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं पड़ती, क्योंकि यहाँ पर मैंने डिफ़ॉल्ट सेटिंग में अपना कंप्लीट डिस्क्रिप्शन पूरा सेट किया हुआ है। इस वजह से मेरे को यहाँ पर बार बार डिस्क्रिप्शन डालने की ज़रूरत नहीं होती है। ठीक है, तो इनसे बेनिफिट ये है कि हमारा ये टाइम बचा सकती हैं। अगर जो हम एक वीडियो अपलोड करने में आधा घंटा लगता है या एक घंटा लगता है विद एसईओ करके, अगर ये हम डिफ़ॉल्ट सेटिंग अपनी उसके अंदर कर लेंगे, ठीक है, तो हम हमें ज़रूरत नहीं है, हमारा टाइम भी बच जाएगा उससे। ठीक है, यहाँ पर मैं नीचे बात करता हूँ विजिबिलिटी की। जब आप वीडियो पब्लिश करते हैं या वीडियो जब अपलोड कर, करते हैं उसके बाद एक ऑप्शन आता होगा वहाँ पे पब्लिक, प्राइवेट और अनलिस्ट। ठीक है, तो यहाँ पर विजिबिलिटी जो आप यहाँ से करके रखोगे, मतलब अगर जो आप पब्लिक करके रखोगे तो वहाँ से सेव करती ही पब्लिक हो जाएगी। अगर जो यहाँ पे आप प्राइवेट करके रखोगे तो वहाँ पे सेव करती ही प्राइवेट हो जाएगी। अगर जो अनलिस्टेड करके रखोगे तो वहाँ पर सेव करती ही यहाँ पर अनलिस्ट हो जाएगी। तो मैंने यहाँ पर प्राइवेट की हुई है क्योंकि मुझे शेड्यूल करके रखनी होती है वीडियो, इसलिए मैं वहाँ पर अपनी वीडियो को प्राइवेट रखता हूँ। उसके बाद ही मैं वहाँ से पब्लिश करता हूँ जब मैं, जब मेरा टाइम होता है अपलोड करने का। उसके बाद में अगर जो बात करूँ यहाँ पे टैग्स की, यहाँ पर ये मेरे कुछ टैग्स हैं, यहाँ पर मैंने अपने परमानेंट टैग्स लगा रखे हैं तीन, जैसे वाउटेक है, वाउटेक इंडिया है, वाउटेक लाइव है। तो इस तरह से मेरे को बार बार इनको लिखने की ज़रूरत नहीं पड़ती। मैंने यहाँ पर इसमें अपलोड डिफ़ॉल्ट सेटिंग के अंदर मैंने ऑलरेडी ये टैग्स लगाए हुए हैं। मैं अगर चाहूँ तो और भी टैग्स यहाँ पर लगा सकता हूँ। तो ये डिफ़ॉल्ट सेटिंग थी। अभी मैं थोड़ा एडवांस सेटिंग की बात कर लेता हूँ। यहाँ पर अगर जो आपने लाइसेंस सेट नहीं किया हुआ है तो लाइसेंस ये कर सकते हैं आप क्रिएट एट्रीब्यूट वाला, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर अपनी लैंग्वेज, किस लैंग्वेज में आपकी वीडियो है, ठीक है, तो यहाँ पर आप उसको हिंदी कर सकते हैं। तो यहाँ पर हम देख लेते हैं हिंदी कहाँ पर है, हिंदी ये रहा, ठीक है। उसके बाद डिस्क्रिप्शन और टाइटल वो भी हिंदी, ठीक है। उसके बाद कमेंट विजिबिलिटी, यहाँ पर हमने विजिबिलिटी की हुई है, ठीक है। उसके बाद जिस भी जिस टॉपिक से, मतलब जिस कंटेंट से रिलेटेड हमारी वीडियो है, जैसे यहाँ पे कैटेगरी लिखे हुए है, जैसे मेरा टेक्निकल चैनल है, तो हम यहाँ पर अपनी जो कैटेगरी है साइंस एंड टेक्नोलॉजी, तो वही हम यहाँ पर सर्च करेंगे, वही हम यहाँ पर डालेंगे, मतलब जिससे जिस भी कम जिससे रिलेटेड हम वीडियो बनाते हैं। तो ये कुछ डिफ़ॉल्ट सेटिंग थी, हमने ये भी सेव कर दी यहाँ पर। ये कुछ मैंने आपको बेसिक सेटिंग बताई थी।
तो दोस्तों आशा करता हूँ आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ इसको लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना। Thank you.